नमस्कार दोस्तों, दरभंगा रॉक्स में आपका स्वागत है। दरभंगा से सुपौल होते हुए अररिया का एक नया हाईवे बनने जा रहा है और छः महीने के अंदर ये काम शुरू होगा। यह टेंडर प्रक्रिया में चल रही है। आज इसी की बात करेंगे कि एक और विकल्प, नॉर्थ ईस्ट आप ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर से जाते हैं और एक और अभी आपका सुपौल और गलगलिया जो रेल लाइन बन रहा है, उधर अररिया और गलगलिया हाईवे बन रहा है। तो अब जो कनेक्टिविटी होगी दरभंगा की, वो झंझारपुर से होते हुए बकौर भेजा पुल होते हुए, परसमा होते हुए, परसरमा होते हुए, सुपौल होते हुए अररिया पहुंच जाएंगे। तो उसकी टेंडर प्रक्रिया शुरू हो गई है और एक आध महीने में वो फाइनल हो जाएगी और उसके बाद छः महीने में कहा जा रहा है कि ये काम शुरू हो जाएगा। अब ये कौन सा हाईवे है, क्या है, उसको आपको डिटेल से बता देते हैं कि ये कहाँ से निकलेगी, क्या होगा। तो पहले आप समझ लीजिए कि आप अररिया परसरमा सड़क है, ये निर्माण छः माह में शुरू होगा, ये कहना है, इस अखबार में लिखा गया है और निविदा जारी हो गई है। और इस अखबार की कटिंग जो है रोड कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट ने जारी की है बिहार की, उसमें कहा गया है कि अररिया परसरमा सड़क का निर्माण छः माह में शुरू हो जाएगा और इस हाईवे का नाम एन एच तीन सौ सत्ताईस ई रखा गया है और इसकी लंबाई टोटल 112 किलोमीटर होगी। और पहला तीन फेज़ में ये काम होगा। पहला परसरमा से विष्णुपुर होगा, ये सुपौल के एरिया में पड़ता है, जिसका 38 किलोमीटर का टोटल स्ट्रेच होगा। इसमें सुपौल को जोड़ने के लिए एक नया वहाँ पर स्पर भी बनाया जाएगा, चूँकि ये सुपौल से दो किलोमीटर दूर हाईवे पड़ेगा। और 904 करोड़ इस पैकेज पर खर्च होंगे। पहले फेज़ पर 904 करोड़ रुपए खर्च होंगे। दूसरे फेज़ की बात करें तो यह विष्णुपुर से रघुनाथपुर जो है, ये भी 38 किलोमीटर के आसपास सेम डिस्टेंस है और इस पैकेज में जो है त्रिवेणीगंज के करीब से ही निकलेगी लाइन, दूसरा पैकेज। और इस पर जो खर्चा आएगा वो आठ सौ इक्यावन करोड़ का आएगा। त्रिवेणीगंज को भी जोड़ा जाएगा। तीसरा पैकेज होगा रघुनाथपुर से अररिया, जो 35 किलोमीटर का स्ट्रेच होगा और इस पर टोटल जो है नौ सौ चार रुपये खर्च होंगे, नौ सौ चार करोड़ रुपये का खर्च होगा। तो ये तीन पैकेज में काम होना है। टेंडर प्रक्रिया चल रही है, एक दो महीने में फाइनल हो जाएगा, छः महीने में काम इसका शुरू हो जाएगा। तो मौजूदा जो अभी हाईवे है रानीगंज सुपौल का जो हाईवे है, उससे थोड़ा डिफरेंट होगा ये और दक्षिण के एरिया में होगा ये। और वो मैप के ज़रिए आपको बता देते हैं कि ये कैसे कनेक्टिविटी होगी। तो जैसे आप दरभंगा से आप आ रहे हैं तो आपको भेजा बकौर वाले ब्रिज को पकड़ना होगा और ये फिर क्रॉस करते हुए परसरमा आएगा। परसरमा जो है वो सुपौल जो है उसके दक्षिण में पड़ेगा। अभी अभी जो मौजूदा रेड रेड लाइन आप देख रहे हैं, यही हाईवे अभी है, अभी का ये स्टेट हाईवे है। और नेशनल हाईवे जो बनना है वो परसरमा से ये कुछ ये लाइन होगी इस तरह से, जो आप ब्लू वाली लाइन देख रहे हैं। और ये भविष्य का हाईवे होगा जो शॉर्ट डिस्टेंस कर देगा इसको। और वो कैसे करेगा, आप दरभंगा से जब आ रहे हैं, लॉन्ग डिस्टेंस दरभंगा की तरफ से जब आ रहे हैं या पटना की तरफ से, तो ये आप परसरमा रूट ले लेंगे। आप ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर आपका छूट जाएगा क्योंकि वो लंबा पड़ता है ऊपर जा करके, लेकिन ये आप शॉर्ट डिस्टेंस में परसरमा आप टच करेंगे, फिर वहाँ से आप इस हाईवे को पकड़ के किशनगंज, सीधा अररिया से किशनगंज होते हुए नॉर्थ ईस्ट निकल जाएंगे, दार्जिलिंग सिलीगुड़ी की तरफ निकल जाएंगे। तो ये एक अल्टरनेट लाइन आ रही है। आपको बता दें कि पैरेलल एक रेलवे लाइन को भी लाया जा रहा है यहाँ पर, जो गलगलिया अररिया सुपौल की जो वो रेल लाइन चल रही है, काम चल रहा है, वो भी तीव्र गति से चल रहा है। इस, इसके अलावा जो ये हाईवे है, इसका हाईवे का भी काम उस तरफ से किशनगंज की अररिया की तरफ से बहुत बहुत तेज़ी से चल रहा है, जिसका हमने आपको वीडियो भी दिखाया था। और इस इस रेल लाइन का जो, इस हाईवे का काम जो सुपौल से अररिया के बीच में होना है, ये एक तीसरी कनेक्टिविटी होगी। North east east west corridor है, उसके बाद अभी मौजूदा जो रानीगंज वाली वाला हाईवे है बिहार स्टेट गवर्नमेंट का वो है, और ये तीसरा जो इस हाईवे है ये निश्चित रूप से आने वाले दिनों में शॉर्ट डिस्टेंस कर देगा, क्योंकि अभी जो समय लगता है वो चार घंटे लगते हैं दरभंगा से अररिया के बीच में, और आने वाले दिनों में ये तीन साढ़े तीन घंटे इस रूट से आप ले सकते हैं। ये फ़ायदा होगा सब। और अलाइनमेंट भी ये बिल्कुल छोटा है उससे, जो अभी अलाइनमेंट आपका है अररिया से आप जो अभी आप north east east west corridor पकड़ते हैं, उसका अलाइनमेंट ये सीधा पड़ेगा कि आप सीधे अररिया ढाई से तीन घंटे पहुंच जाएंगे, ऐसी पॉसिबिलिटी लग रही है। क्योंकि 113 किलोमीटर का अगर ये मान लें और 100 किलोमीटर का अभी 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 जो फारबिसगंज पड़ता है वो 200 किलोमीटर के आसपास पड़ता है। इसका जो डिस्टेंस है वो कम है उस हिसाब से, और हमें लगता है 40-50 किलोमीटर का डिस्टेंस कम हो जाएगा अगर इस डिस्टेंस पे अगर हाईवे पे काम होता है तो। लेकिन अब देखना होगा कि इसका काम कब शुरू होता है। अभी तो दावा किया जा रहा है कि छः महीने में हो जाएगा शुरू, आ, लेकिन आ, वो ये सब प्रक्रिया में कितना वक्त लगता है वो देखना भी बात है। लेकिन इतना तय है कि ये पूरा एरिया डेवलपमेंट के रडार पर इसलिए है क्योंकि आ, जो एक रेल लाइन या एक हाईवे पर निर्भरता न रहे, इसलिए कोशिश इस बात की है कि कई सारे विकल्प खोल के रखे जाएं। और सुपौल अररिया चूँकि पिछड़ा रहा, लेकिन अब हाईवे और रेल लाइन की कनेक्टिविटी के मामले में बहुत आगे निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक शेयर कीजिए, हमारे सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। देखते हैं दरभंगा रॉक्स। शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।